फाइनल में बनेगा माही का महा रेकॉर्ड कभी नहीं तोड़ पाएगा कोई खिलारी फाइनल में धोनी बनाएंगे सब सबड़ा रेकॉर्ड फाइनल में धोनी के लिए बेहद ही खास होने वाला है धोनी इस मुकाबले को जीत कर पांचवी बार चिन्नाई सूबर किंग्स को आई पिल का चैंपियन बनाना चाहेंगे तो वहीं दूसरी तरफ गुजरा टाइटन्स की टीम भी इस मुकाबले को जीत कर लगातार दूसरी बार इस ट्रॉफी पर कबजाद जमाना चाहेगी लेकिन इस हाई वोल्टेज मुकाबले में मैदान पर उतरते ही MS धोनी एक महार रेकॉर्ड अपने नाम कर लेंगे धोनी आई पिल का सबसे बड़ा रेकॉर्ड बना देंगे एक ऐसा रेकॉर्ड जिससे तोड़ पाना किसी भी खिलारी के लिए कभी भी आसान नहीं होगा अब आप सोचेंगे कि ऐसा कौन सा रेकॉर्ड बनाने वाले हैं महेंदर सिंग धोनी तो चलिए आपको बताते हैं माही के इस महार रेकॉर्ड के बारे में MS धोनी बनेंगे IPL के बाहू बली धोनी की कप्तानी में चन्नाई सूपर किंग्स की टीम दसमी बार IPL फाइनल खेलने उतरेगी ऐसे में धोनी की नजर पांचमी बार अपनी टीम को IPL चैंपिन बनाने पर होगी लेकिन इस मैच में टॉस के लिए मैदान पर उतरते ही धोनी आईपिल के बाहू बली बन जाएंगे क्योंकि जैसे ही धोनी आईपिल 2023 का फाइनल मैच खेलने के लिए मैदान पर उतरेंगे वो एक महारेकॉर्ड अपने नाम कर लेंगे असल में ये महेंदर सिंग धोनी का 250 वाँ आईपिल मुकाबला होगा जी हाँ महेंदर सिंग धोनी इस टॉनमेंट में 200 मैच खेलने वाले पहले और इकलोते खिलाली बन जाएंगे अभी तक महेंदर सिंग धोनी के आईपिल रिकॉर्ड की बात करें वैसे आपको बता दे कि इस बार चारों तरफ शोर है कि ये मही का आखरी आईपिल सीजन हो सकता है मगर अब तक मेस धोनी ने इस बात पर कोई भी ऐसा बयान नहीं दिया है जो इस बात की तस्दीक करता हो कि ये मेस धोनी का आखरी आईपिल सीजन होगा वैसे IPL के इस सीजन में भी धोनी का प्रदर्शन धमाकेदार रहा है माही ने सीजन में अभी तक 15 मुकाबले खेले हैं जिसमें उन्होंने 185.71 की स्ट्राइक रेट से 104 रन बनाए हैं और इस सीजन में माही के बल्ले से 10 छट्के भी निकले हैं जो महेंदर सिंग धोनी के फैंस के लिए किसी अनमोल तोफ़े से बिल्कुल भी कम नहीं हैं अब IPL का फाइनल मैच धोनी का 200 मुकाबला होगा और महेंदर सिंग धोनी अपनी टीम चन्नाई सूपर किंक्स को पाँचवी बार IPL का खिताब जिताने के इरादे से मैदान पर उतरेंगे फाइनल में गुजरात और चन्नाई का होगा आमना सामना IPL 2023 का फाइनल मुकाबला एहमदाबाद के नरेंदर मोधी स्टेडियम में खेला जाएगा ये मैच चन्नाई सूपर किंक्स और गुजरात टाइटन्स के बीच होगा और अब तक इन दोनों टीमों के बीच खेले गए IPL के मुकाबलों की बात करें तो अभी तक इन दोनों टीमों के बीच चार IPL मुकाबले खेले गए हैं जिसमें गुजरात टाइटन्स के टीम ने तीन बार बाजी मारी है तो एक बार चन्नाई सूपर किंक्स ने मुकाबला अपने नाम किया है कौलिफायर वन में जब चन्नाई और गुजरात के बीच मुकाबला हुआ था तब चन्नाई सूपर किंक्स ने जीत हासिल की थी मगर वो मैदान चेपोक का था और अब मैदान होगा एहंदबाद का नरेंदर मोदी स्टेडियम जो गुजरात टाइटन्स का होम ग्राउंड है लेकिन एक बात तो साफ है इस फाइनल मुकाबले को कोई भी जीते लेकिन इन दोनों टीमों के बीच एक बार फिर से रोमान चक मुकाबला होना तै है बैसे दोस्तों आपको क्या लगता है इस बार कौन सी टीम आईपियल का खिताब जीतेगी क्या गुजरात टाइटन्स की टीम लगातार दूसरी बार आईपियल की ट्रॉफे उठाएगी या फिर महेंदर सिंग्धोनी पांचवी बार चिन्नाई सूपर किंग्स को आईपियल का चैंपियन बनाएंगे कॉमेंट करके अपनी राय हमें जरूर बताएं अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब पर लाइक करना ना भूले इसके साथ इसाथ क्रिकेट की ताज़तरीन खबरों के लिए हमारे फेस्बुक पेज को भी लाइक कर लीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिलकुल मत भूलिएगा